इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर के लक्ष और उतेश आर्टिकल 3.1 भारत के विविद शहरियों के बीच आपसी समझभूच को बढ़ावा देना आर्टिकल 3.2 इस्लाम वा उसकी तालिमात के बारे में गलत फहमी को दूर करना आर्टिकल 3.3 इस्लामी संस्कृति वा सदाचार की जागरूपता को प्रोतसाहित करना आर्टिकल 3.4 आपसी सहनशीलता, सर्व्यापी भैचारा, प्रेम वा बरोपकार पर आधारित, नैतिकता वा शिष्टाचार से भरपूर समाज की स्थापना में सहायता करना आर्टिकल 3.5 भारत वा इस्लामी दुनिया के लोगों के बीच आपसी समझबूच एक दूसरे के लिए गदर वा सराहना की भावना वा मेल जोल को प्रोतसाहित करने के लिए निमनिलिखित कारवाई करना ख एक दूसरे के अतीत वा वरतमान की सब्धेता का अध्यान करना ख उससे संबंदित ग्यान वर सूचना का एक दूसरे से आदान प्रदान करना ग ऐसी सुविधाएं उपलब्ध करवाना जिनसे इन दोनों के बीच उप्योगी पारसपरिक अंतहक्रिया को बढ़ावा मिले तथा घ विश्व सब्धेता में एक दूसरे के योगदान की गदर वर सराहना करना आर्टिकल 3A and 3B विभिन देशों में निवासी इसलामी समाजों से संबंदित कला संस्कृती तथा पारंपरिक जीवन शैली के तुलनात्मक अध्धेयन उन पर आधारिक विचार गोश्टियों व्याख्यानों शोध वानुसंधान का आयोजन करना तथा इन कारेक्रमों पर आधारित जानकारी वो उसकी गद्र वसराहना के भाव को तमाम भरत वासियों तक पहुंचाना आधुनिक कलाओं साइंस वो टेक्नालोजी की जानकारी वो संबंदित हुनरमंदियों के विकास व विस्तार को बढ़ावा देने के लिए नौजवान लड़कों वो लड़कियों को कैरियर गाइडेंस वो अनुदेश उपलब्ध करवाना तथा स्कॉलर्स व विद्यार्थियों के लिए सैंस्कृतिक व शैक्षिक आदान प्रदान आयोजित करना भारत में निवासी मुस्लिम समुदाय की आर्थिक, शैक्षिक, सैंस्कृतिक तथा सामाजिक प्रगती को बढ़ावा देना ताकि अन्य शहरियों के साथ साथ वो भारत को अधिक महान समाज बनाने में प्रभावपूरुन रहं से योगदान देते रहें गौड ब्लेस यू और थैंक यू वेरी मच्छ